September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस, क्या आपके पर्सन वापस आना चाहते हैं? क्या वो आपके साथ रिकॉन्सिलिएशन, आपके साथ रिलेशनशिप वापस चाहते हैं? ठीक है, तो आज की रीडिंग का जो टाइटल है हमारा यही होने वाला है कि क्या आपके पर्सन वापस आना चाहते हैं, और अगर आना चाहते हैं गाइस तो कौन सी वो वजह है जिसकी वजह से जो है वो आ नहीं रहे, यानी कि देरी क्यों हो रही है, डिले क्यों हो रहा है आप दोनों का मिलन होने में, है ना। इस चीज़ को भी देखेंगे और कब तक आने की संभावनाएँ हैं आज हम डेट भी निकालेंगे गाइस, ठीक है। कुछ नंबर्स निकालेंगे जिससे आपको थोड़ा सा क्लेरिफिकेशन मिल जाएगा कि आपके पर्सन कब तक आने की उम्मीद आ, हो सकती है आपके लाइफ में वापस, ठीक है। तो बहुत सारे टॉपिक को मैं आज कवर कर रही हूँ। तो सबसे पहले ज़रूरी जानना ये होता है गाइस कि उनके मन में वापस आने की इच्छा है भी या नहीं। कई लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने टोटली you know सोच समझ कर ही फैसला लिया होता है कि आप रिलेशनशिप में वापस नहीं आएंगे। रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाता है कभी-कभी, है ना। तो बहुत सारा सिचुएशन होता है, तो सिचुएशन देखेंगे, जिनकी एनर्जीज आज निकल कर आएगी गाइस वही चीज़ें जो है अप्लाई होने वाली है। सभी के लिए रीडिंग नहीं होती है, सभी का टाइमिंग एक ही नहीं होता है, आप जानते हो डिवाइन टाइमिंग का खेल होता है। तो जैसा निकल कर आएगा वैसा ही सेम टू सेम मैं आपके सामने परिस्थितियां रख दूंगी गाइस, ठीक है। तो सबसे पहले आज अल्फ़ाबेट्स आपको सेलेक्ट करना है और मैंने आज कोई ऑप्शन नहीं रखा है यहाँ पर गाइस, बस अल्फ़ाबेट्स रख दिए हैं और आपको अल्फ़ाबेट्स जो है अपने पोर्शन के नाम का पहला अक्षर सेलेक्ट करना है, इनिशियल पहला सेलेक्ट करना है गाइस, ठीक है। देखिए मैं आपको पहले ही बता दूं, बहुत सारे लोग रीडिंग, रीडिंग को देखते हैं, हज़ारों लाखों लोग रीडिंग को देखते हैं, है ना, पर ज़रूरी नहीं है कि रीडिंग में जो निकल कर आए वो सभी के लिए अप्लाई हो, ठीक है। सभी के लाइफ में वही चीज़ें मिले, वही चीज़ें आपको आपके पास आए, वही ब्लेसिंग्स आपको मिले, ये सभी के लिए ज़रूरी नहीं होता है गाइस, ठीक है। जनरल रीडिंग से उतना ही मैं बता पाऊंगी जितना निकल कर आता है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब पाइल पर मैं आपको अल्फ़ाबेट्स बताती हूँ। पाइल नंबर वन में आज अल्फ़ाबेट्स है B K H, P S X, E I J, N U W और जेड। ध्यान से देख लीजिए अपने पाइल को, ये है pile number one, B K H, P S X, E I J, N U W और Z, pile number one. I hope आपको दिख गया होगा गाइस। चलिए अब पाइल टू पर आते हैं। पाइल टू में अल्फाबेट्स है A F D, A F D, M V O, C L G, Q T R और वाई। मैं रिपीट करती हूँ, A F D, M V O, C L G, Q T R और वाई। पाइल नंबर टू ये है। तो इसमें अगर आपके पर्सन के नाम का अक्षर है तो आप पाइल नंबर टू सेलेक्ट कर लीजिए या फिर वन सेलेक्ट कर लीजिए। जहां पर आपका ध्यान ज़्यादा जा रहा है या आपको लग रहा है उसी पाइल को आप सेलेक्ट कर लीजिए गाइस, ठीक है।
गाइज आई होप आपने पाइल सेलेक्ट कर ली है। स्टार्ट करेंगे नंबर वन की रीडिंग से। ये है हमारा पाइल नंबर वन जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है B K H P S X E I J N U W और जेड, पाइल नंबर वन। तो चलिए देखते हैं कि क्या आपके पर्सन वापस आना चाहते हैं, क्या वो इस रिश्ते में एफर्ट्स मेहनत लगाना चाहते हैं, क्या उन क्या किसी प्रॉब्लम में फंस गए हैं जिसकी वजह से नहीं आ रहे हैं। तो तमाम बातें, देरी क्यों हो रही है, ये सारी बातें आपको मैं बताऊंगी गाइस, ठीक है। आपका डिवाइन टाइम कब आएगा वो भी मैं बताऊंगी, नंबर्स निकालेंगे आज। क्या पाइल नंबर वन के पर्सन वापस आना चाहते हैं? यूनिवर्स गाइड कीजिए मुझे, सच्चाई से बताइए मुझे कि पाइल नंबर वन के पर्सन वापस आना चाहते हैं। चले गाइस, कर ली है सफलिंग, निकालते हैं कुछ कार्ड्स। <clears throat> पहला कार्ड एट ऑफ सोर्ड्स का आया है निकलकर। हम्म, knight of swords, air sign निकल कर आया है अभी तक। दो कार्ड साथ में आए हैं गाइस। वाओ, चैरियट और किंग ऑफ सोर्ड्स। वाओ, देखिए रीडिंग में इतने बेहतरीन कार्ड्स निकल कर आए हैं। चैरियट मिल गया हमको, सन का कार्ड मिल गया, नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मिल गया हमको, है ना guys. Ace of pentacles, Three of cups, devil, ओहो, और बॉटम ऑफ द डेक में हमें इस डेक से मिला है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स गाइस, ठीक है। तो चलिए अब दूसरे का डेक से भी कुछ निकालते हैं, यहाँ से भी कुछ कार्ड्स निकालेंगे और डिटेल में इनकी एनर्जीज देखकर आपको बताती हूँ कि क्या ये इंसान, ये पर्सन वापस आना चाहता है, क्या ये रीयूनियन चाहता है, किस वजह से नहीं आ पा रहा, देरी क्यों हो रही है, डिले क्यों हो रहा है आपके रीयूनियन में, और कितना वक्त लग सकता है इस इंसान को वापस आने में, अगर ये आना चाहता है तो, है ना, या चाहती है तो। Knight of Pentacles, <laughs> Page of Pentacles और टावर का कार्ड निकल कर आया है। चलिए एक और निकल निकालते हैं, चार कार्ड्स निकालेंगे यहाँ से। थ्री ऑफ कप्स, बिल्कुल यहाँ पर भी थ्री ऑफ कप्स आया, इधर भी थ्री ऑफ कप्स आया, Page of Pentacles, Page of Swords bottom of the deck में निकल कर आया है गाइस। तो चलिए अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आज की रीडिंग में सबसे ज़्यादा जो साइन नज़र आया है, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि एयर साइन सबसे ज़्यादा है, पर इसके अलावा आज की रीडिंग कैप्रिकॉन वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। कैप्रिकॉन निकल कर आया है, उसके अलावा air sign Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, तुला और कुंभ राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या और मकर राशि। उसके बाद वाटर साइन भी है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। सन के कार्ड से आ, मुझे यहाँ पर कुछ लोगों के लिए फायर साइन भी नजर आई है, लियो, सैजिटेरियस, एरिस या धनु, मेष राशि। और हाँ गाइस, कैंसर भी आज की रीडिंग में स्ट्रांग है, ठीक है, कैंसर और कैप्रिकॉन। तो ये रहे कुछ मेजर साइन और एलिमेंट जो यहाँ पर निकल कर आए हैं। फायर साइन सबसे कम है आज की रीडिंग में। तो क्या ये आपके जो पर्सन है ये वापस आने की ख्वाहिश रखते हैं, क्या ये आपके साथ रिलेशनशिप आगे लेकर जाना चाहते हैं, है ना? कौन सी चीज़ें हैं जो इन्हें रोक रही है, किस वजह से ये आपकी तरफ नहीं बढ़ रहे हैं और क्या आप दोनों का मिलन होकर रहेगा? बहुत सारे सवाल है गाइस जिसका जवाब मुझे आपको देना है। तो मैं आपको बता दूं गाइस कि सबसे पहली जो आप दोनों का जो कनेक्शन निकल कर आया है ना, यानी कि आप दोनों का रिश्ते का जो हकीकत है ना, वो हकीकत है डेविल का कार्ड, ठीक है। अब डेविल के कार्ड ने बता दिया कि आप में से कई लोग यहाँ पर सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट लोग जो ये रीडिंग देख रहे हो वो लोग कार्मिक कनेक्शन में है, ठीक है। कार्मिक ज़्यादा निकल कर आया है और कार्मिक कनेक्शन की वजह से ही आप जानते हो कि कर्मा को साफ करने के लिए, है ना, आपका जो कर्मा था पिछले जन्म में आपने जो गलतियां की थी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपने की थी जिसका पता आपको अभी तो नहीं है पर ऊपर वाले को तो पता है गाइस। तो आपका कर्मा क्लिनजिंग करने के लिए, आपका कर्मा साफ करने के लिए इस जन्म में आपको कार्मिक पार्टनर भेजा गया है, ठीक है। तो इस इंसान ने जो भी आपको तकलीफें दी है, तकलीफें तो हद से ज़्यादा दी है, दिखता है। डेविल का कार्ड हमेशा मैनिपुलेशन का कार्ड होता है, डेविल का कार्ड हमेशा धोखे का कार्ड होता है, टाइम पास का कार्ड होता है, सेक्सुअली ज़्यादा अट्रैक्शन का कार्ड होता है, है ना। हमेशा जो है आपको दर्द देते रहना, आपको रुलाते रहना, ऐसी चीज़ें होती है कार्मिक कनेक्शन में, क्योंकि ये इसलिए करते हैं ताकि आपको आपको अपने कर्मों का फल मिले, है ना। तो कार्मिक कनेक्शन होने की वजह से गाइस देखिए आप दोनों के बीच में टावर मूवमेंट जैसी चीज़ें भी आ गई है, यानी कि सेपरेशन का शिकार आप दोनों हो गए हो, टावर आ गया रिलेशनशिप में, है ना। आ, हो सकता है कि आप बर्दाश्त नहीं कर पाए और आप में से ही कुछ लोगों ने इस इंसान से रिश्ता तोड़ दिया या फिर इस इंसान ने ही आपसे रिश्ता तोड़ दिया, है ना। तो जो भी हो, रिलेशनशिप बुरी तरीके से बिखरी हुई कगार पर मुझे अभी नजर आती है, जहां पर आप दोनों के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, स्मूथ नहीं है रिलेशनशिप, ठीक है। तोड़ कर रख दिया है, भरोसे को तोड़ कर रख दिया है, रिश्ते को तोड़ कर रख दिया है। तो इस इंसान ने कुछ ज़्यादा ही आपको दर्द दिया है, ऐसा लग रहा है गाइस, ठीक है। तो पहले सिचुएशन बताना ज़रूरी होता है क्या क्या हुआ है आपके साथ, ताकि आपको पता चले कि हाँ ये चीज़ें मेरे साथ हुई है। अगर आपके साथ ये चीज़ें नहीं हुई है ना गाइस, तो हो सकता है कि ये आज की रीडिंग आपके लिए ना हो, पाइल नंबर टू की रीडिंग हो सकता है कि आपके लिए मैच हो जाए, तो उसे जाकर आप देख सकते हो, है ना। तो सिचुएशन का और आपका स्टोरी का मैच होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है रीडिंग में। तो देखिए गाइस, टावर यहाँ पर आया है, इसके पीछे की वजह डेफिनेटली तीन यहाँ पर आ गया, तीन यहाँ पर आ गया, यानी कि थर्ड पार्टी भी आपके और आपके पर्सन के रिलेशनशिप में बहुत स्ट्रांग है, यानी कि कर्मा के साथ ही ना थर्ड पार्टी भी आपके साथ जुड़ गई है, ठीक है। आपको तो सजा मिल रही है और सजा देने में सिर्फ आपके पोर्शन नहीं है, किसी तीसरे सिचुएशन ने या किसी तीसरे व्यक्ति ने भी जो है बहुत ज़्यादा आग में घी डालने का काम किया है, ऐसा लगता है। तो थर्ड पार्टी के साथ जो है आपके पोर्शन ने या तो पार्टनरशिप कर ली, थर्ड पार्टी के साथ इन्होंने अफेयर कर लिया, थर्ड पार्टी की बातों में आ गए, या फिर फैमिली की बातें सुन ली, कैरियर की कैरियर को आगे लेकर चले गए, जो भी है गाइस, किसी तीसरे की वजह से ही आपके साथ ये रिलेशनशिप टूटा है। ये ये जो तबाही मची है, डिस्ट्रक्शन हुआ है, वो थर्ड पार्टी की वजह से हुई है। पर आपको ध्यान देना है गाइस, थर्ड पार्टी तो सिर्फ महज एक वजह है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कर्मा चल रहा है, आपका कार्मिक साइकिल चल रहा है और बहुत सारे वजह का बनना जरूरी भी था ताकि आप दोनों के बीच में दूरी आ जाए, आप दोनों को ही कुछ लेसन्स लर्न करने को मिले, आप दोनों को ही कुछ सबक सीखने को मिले, ठीक है। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें बीच बीच में आती चली गई। तो अब आ, आते हैं आपके सवाल की तरफ कि क्या ये इंसान वापस आना चाहते हैं। देखिए गाइज, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये इंसान वापस नहीं आना चाहते, ठीक है। देखिए यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आ गया। अब ये नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड दिखा रहा है कि ये इंसान डेफिनेटली वापस आने की सोच रखता है, ये इंसान तैयार बैठा हुआ है आपकी तरफ आने के लिए, पर कुछ चीज़ें अभी भी ऐसी है ना गाइस जो इन्हें रोक रही है। अब आपको एट ऑफ सोर्ड्स पर ध्यान देना है। देखिए आना चाहते हैं, इन्होंने प्लानिंग्स भी बना ली है, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें सोच भी रखी है कि किस तरीके से आना है, किस तरीके से आपके लाइफ में जाना है, पर ये अभी यहाँ पर रुके हुए हैं, ठीक है। रुकने का मतलब यहाँ पर क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पर आ गया हमारा एट ऑफ सोर्ड्स, यानी कि ये अभी भी कुछ रेस्ट्रिक्शंस महसूस करते हैं, अभी भी ये कोई ये इंसान कुछ बंधन महसूस करते हैं, अभी भी अपने आप को बिल्कुल फ्रीडम में फील महसूस नहीं करते हैं ना कि मैं स्वतंत्र हो गया हूँ, मैं जाकर खुलकर रिलेशनशिप का ऑफर दे सकता हूँ या दे सकती हूँ, मैं अपनी भावनाएं बता सकती हूँ या बता सकता हूँ, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, पर you know कुछ चीज़ों को लेकर अभी भी ये इंसान बंधनों में बंधा हुआ महसूस कर रहा है, जिसके वजह से ये इंसान कदम नहीं उठा रहा, ये इंसान वापस डेफिनेटली आना चाहता है आपकी लाइफ में, समझ गए। तो आपको समझना है कि यहाँ पर ये इंसान बंधन से मुक्त क्यों नहीं हो रहा, उसके पीछे की वजह है, देरी के पीछे की वजह है गाइस यहाँ पर आप दोनों का ये कनेक्शन, यानी कि आप दोनों का हो सकता है कि अभी वो डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है, आपके पर्सन एक्शन ले, अपने आप को इन बंधनों से मुक्त करे, थर्ड पार्टी में है तो थर्ड पार्टी से निकल कर आए, तो ये इनके वापस आने का वक्त नहीं आया है, इसी वजह से इनको डिले हो रही है, यानी कि कार्मिक साइकिल आपका खत्म नहीं हुआ है इस इंसान के साथ, जिसके वजह से आप इंतजार करते करते थक गए, आप परेशान हो गए, आप बेचैन हो रहे हो कि कब तक इंतजार करें, महीनों से, हफ्तों से, सालों से आप लोग इंतजार कर रहे हो अपने इस पार्टनर के आने का, पर ये इंसान जो है आता ही नहीं है, तो थक थक से गए हो आप। और यही जो थकावट है ना गाइज, यही थकावट है आपका कर्मा साफ होना, यानी कि आपको तकलीफ देकर है ना आप अपने ही कर्मा को साफ कर रहे हो, बदल रहे हो, अपनी गलतियों का जो है आपको एहसास हो रहा है और आप जो है अपने ही लिए कुछ अच्छा कर रहे हो गाइज, ठीक है। तो मेन वजह यहाँ पर ट्रैप सिचुएशन होने का यही है कि अभी डिवाइन टाइमिंग आपका नहीं आया है, पर ये इंसान देखिए पूरी तैयारी कर कर बैठा है, सोच रहा है कि कैसे करे, कैसे जाए, कैसे रियूनियन करे, क्योंकि इनको वापस आना है आपके पास, पर ये अभी भी ट्रैप सिचुएशन में अपने आप को महसूस कर रहे हैं। तो ये तो रही इनकी प्रेजेंट सिचुएशन। अब आपको बताते हैं कि आने वाले वक्त में क्या ये इंसान जो सोच रहा है, यानी कि आपके पास आना है, है ना, आपके आपके साथ जो है रिलेशनशिप इनको वापस चाहिए, आप आपके साथ रिश्ता इनको वापस चाहिए, बहुत सारी चीज़ें ये इंसान सोच रहे हैं, है ना। तो क्या ये इन अपनी इस सोच को, है ना, क्योंकि ख्याली पुलाव बनाने से तो होता नहीं है गाइस, इंसान को एक्शन लेने की ज़रूरत होती है, कुछ करके दिखाने की ज़रूरत होती है, सिर्फ मुंह से बोलकर है ना कुछ भी चीज़ होता नहीं है, है ना। तो एक्शन इज़ मस्ट, रिलेशनशिप में एक्शन लेना, हिम्मत दिखाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मुझे आने वाला वाले वक्त में ये नज़र आया है गाइस कि जो इनका सोच यहाँ पर चल रहा है ना, उस सोच को ये इंसान हकीकत में बदलेंगे with knight of swords and the chariot card. अब देखिए इतने बेहतरीन चैरियट का एक्शन जब भी रीडिंग में आ जाता है ना गाइज, आप जानते हो मैं तो डंके की चोट पर कहती हूँ कि इस इंसान के वापस आना तय है, इस इंसान का ना वापस आपकी ज़िंदगी में आना तय है। और ये सिर्फ ऐसे नहीं आएगा, ये कोई बहुत बड़ा ऑफर लेकर आएगा, ये कोई बहुत बड़ा कमिटमेंट लेकर आएगा, ये स्ट्रांग होकर आएगा। इस पोजीशन में ये इंसान अपने आप को खड़ा करेगा ना कि इनको जो है कोई भी ताकत आप तक पहुंचने से रोक नहीं सकती, क्योंकि अभी मुझे नजर आ रहा है कि बहुत सारी ताकतें हैं जो इनको आपकी तरफ आने से रोक रही है, आपकी तरफ बढ़ने नहीं दे रही है, इनको रोका जा रहा है ना, या तो कर्मा इनको रोक रहा है या इनकी परिस्थितियां इनको रोक रही है। जो भी है गाइस, इन सारी परिस्थितियों से निकल कर ये इंसान जो है आपकी तरफ आएंगे। बहुत बड़ा एक्शन लेकर ये इंसान आ रहे हैं, दृढ़ निश्चय के साथ ये इंसान वापस आ रहे हैं, जो है इनका आने वाला फ्यूचर। तो इस सोच को देखिए, ये इंसान कितने ब्यूटीफुल ढंग से जो है चेंज कर रहे हैं, बदलने वाले हैं आने वाले वक्त में, ठीक है। नाइट ऑफ सोर्ड्स दिखा रहा है कि अब इन सारी चीजों को होने में देर नहीं लगेगा। मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन एनिमल लवर बहुत हो सकते हैं, मतलब पेट्स वगैरह को बहुत पसंद करते हैं, जानवरों की तरफ इनका बहुत लगाव है, झुकाव है, बहुत प्यार करते हैं जानवरों को, ऐसा भी लग रहा है इस इंसान के एनर्जीज को देखकर, क्योंकि एनिमल्स के कार्ड्स बहुत ज्यादा निकल कर आए हैं। जो भी हो गाइस, <clears throat> ये इंसान देखिए डेफिनेटली आपकी तरफ बहुत स्पीड में बढ़ने वाला है। ये अपनी भावनाओं को ज़्यादा कंट्रोल नहीं करेगा, ये अपने सारे बंधनों को तोड़ करना आपके साथ न्यू बिगनिंग करने के लिए आने ही वाला है। देखिए इस इंसान के आते साथ ही ना आप दोनों की लाइफ में जैसे खुशियां छा जाएगी। देखिए अभी आ, बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप बिगड़ गया है, टावर चल रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप में, हो सकता है कि आप लोग अभी साथ नहीं हो, ब्रेकअप चल रहा है, डिवोर्स चल रहा है, भरोसा टूटा है, उम्मीदें टूटी है, है ना, और आप दोनों ही जो है अपनी अपनी ज़िंदगी में जो है संघर्ष कर रहे हो। पर आने वाला वक्त ऐसा नहीं होने वाला है गाइस। आने वाला वक्त जैसे ही ये इस सिचुएशन से निकलेंगे ना, देखिए सन लेकर ये इंसान आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो रहे हैं, यानी कि खुशियाँ आपको ये इंसान से मिलेगा। आज तक आपको दर्द मिल रहा है, है ना, आज तक आपको इनसे तकलीफें मिल रही है, आज तक आपको इनसे इंतज़ार मिल रहा है, तो ये सारा इंतज़ार आपका ख़त्म होता हुआ मुझे नजर आया है, क्योंकि यूनिवर्स जो है आपके लाइफ में खुशियाँ भेज रही है इस इंसान के ज़रिए। ये इंसान आपको सिर्फ कमिटमेंट नहीं देगा, ये इंसान आपके लाइफ में वो सारी चीज़ें देगा जो आपने इनसे मांगा है, ठीक है।
मैरिज होता है, बच्चा होता है, ट्रैवलिंग होती है, घूमना फिरना होता है, एक दूसरे की भावनाओं को कदर करना होता है। सन का कार्ड क्लैरिटी का कार्ड होता है, यानी कि जो भी चीज़ें आज तक ये इंसान आपसे छुपाता आया है उन सारी चीज़ों से आपको मिलेगा क्लैरिटी, ठीक है। आपको अब डरने की जरूरत नहीं है कि ये इंसान फिर से वापस उसी एनर्जी में आएगा, ये इंसान फिर से मुझे धोखा देगा, ऐसा नहीं होने वाला है गाइज। ये कुछ सॉलिड लेकर आने वाला है और स्टेबिलिटी आपको मिलने वाली है, है ना। आना जाना अगर इनका लगा रहा है, इन एंड आउट कर रहे हैं, कभी बहुत प्यार दिखा दिया, कभी ब्लॉक कर दिया, अगर ऐसा भी चल रहा है तो इन सारी चीज़ों से परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये सारी क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। स्टेबिलिटी यानी कि ठहराव आपके रिलेशनशिप में होता हुआ मुझे नजर आया है इसी कार्मिक पार्टनर के साथ, ठीक है। तो नई बिगनिंग आपकी होने वाली है। देखिए वही बराबर का रिलेशनशिप जिसको पाने के लिए आप रोते बिलखते रहे इस इंसान के साथ ना, कि आप चीट मत करो, आप मेरा साथ दो, है ना, आप मुझे धोखा क्यों दे रहे हो, मैं आपसे प्यार करती हूँ या प्यार करता हूँ पर मुझे बदले में वो नहीं मिल रहा, आप मुझे रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, है ना, आप मेरे साथ टाइम पास कर रहे हो, मुझे रिलेशनशिप में कमिटमेंट चाहिए। तो जो भी चीज़ें आपने इनसे मांगी है ये इंसान उन सारी चीज़ों से दूर भागता गया है आज तक, है ना, और आपको दिया है दर्द, क्योंकि आपका कर्मा क्लीन करना है इनको, इनको तो अपना काम करना है ना। तो अब देखिए ऐसा नहीं होगा। बॉटम ऑफ द डेक में सिक्स ऑफ पेंटिकल्स हमें मिल चुका है पाइल नंबर वन, यानी कि यहाँ पर अब जो रिलेशनशिप होने वाला है उस रिलेशनशिप में घबराने की जरूरत नहीं है। आप जो दोगे इस इंसान को उतना ही इस इंसान से आप पाओगे, समझ गए। यानी कि इक्वल बैलेंसिंग वाला रिलेशनशिप जहां पर दोनों ही पार्टनर एक दूसरे की खुशियों को देख रहे हैं, एक दूसरे को खुश करने का तरीका ढूंढ रहे हैं, एक दूसरे को निराश नहीं करेंगे, एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे। तो इस तरीके का खूबसूरत माहौल आप दोनों के बीच में होने वाला है, इस तरीके का ब्लेसिंग आप दोनों को मिलने वाला है इस सन के कार्ड से, जिसे होने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा पाइल नंबर वन, ठीक है। देखिए ये इंसान जो भी है ना गाइज, एक तो कर्मा का मारा हुआ है, है ना, इनको इनको हम गलत भी साबित नहीं कर सकते, क्योंकि आप जानते हो ना कि किसी ना किसी को जरिया बनाया जाता है ताकि आपके आपकी शुद्धि हो, आपको अपने पापों से छुटकारा मिले, है ना, हमारे पापों से छुटकारा मिले। तो किसी ना किसी को जरिया बनाना यहाँ पर आ, होता है गाइस, ठीक है। तो हम किसी पर भी ऐसे ही ब्लेम नहीं लगा सकते। और ऊपर से ये इंसान तो बहुत ही मुझे इमेच्योर भी नजर आ रहा है। देखिए पेज का दो दो कार्ड निकल कर आ गया, पेज का दोनों ही कार्ड यही बताता है कि या तो इस इंसान में समझने की शक्ति नहीं है, या बचपना बहुत ज़्यादा है, या इनकी एज बहुत ज़्यादा कम है, ये रिलेशनशिप को ज़्यादा वैल्यू नहीं देते हैं, है ना। आप आप हमेशा मैच्योरिटी से रिलेशनशिप को संभालने की कोशिश करते हो, आपने कभी नहीं चाहा था कि आप दोनों के बीच में ये दरार आए, आप दोनों का रिश्ता इस तरीके से टूटे, पर आपके पार्टनर देख लीजिए बिल्कुल आपसे ऑपोजिट एनर्जी में है, है ना। इसमें इन, इस इंसान में ना ही समझने की शक्ति है, ना ही सेंसिबिलिटी है, ना ही ठहराव है। ये इंसान अपनी ही ज़िंदगी में मस्त रह रहा है, है ना। तो इसी वजह से गाइस बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट, गलतफहमियाँ, तकरार रिलेशनशिप में हुई है, जिसकी वजह से आज मुझे दर्द होता है देख कर कि टावर जैसे मोमेंट को आपने फेस किया है, आपने बर्दाश्त किया है और फिर भी अभी आप ये जानना चाहते हो कि क्या ये इंसान वापस आना चाहता है। तो मैंने आपको बता दिया कि आना चाहता है, देखिए तैयार होकर भी बैठा है, पर अभी भी कुछ चीज़ों को लेकर कन्फ्यूजन में है, कुछ चीज़ों को लेकर डाउट में है, अपने आप को स्वतंत्र महसूस नहीं कर रहे हैं, आप तक आकर बताने की हिम्मत यहाँ पर नहीं हो रही है। पर वक्त के साथ ही गाइस, जैसे ही यहाँ पर आपका ये ख़त्म होगा, कर्मा ख़त्म होगा, वैसे ही इस इंसान की जो है एंट्री आपके लाइफ में होगी, ये नई शुरुआत होकर ही रहेगी गाइस, ठीक है। और अब ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा क्योंकि नाइट ऑफ सोर्ड्स बहुत स्पीड को दिखा रहा है, ठीक है। तो सेलिब्रेशन जो यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का आया है, ये सेलिब्रेशन भले ही अभी थर्ड पार्टी के साथ इनकी हो रही है, पर आने वाले वक्त में ये सेलिब्रेशन आपको मिलने वाली है गाइस। ये खुशियाँ, ये ब्लेसिंग्स, ये इनका साथ, इनके साथ मिलना जुलना है ना, ये सारी चीज़ें आपके साथ इनकी होने वाली है। तो आपको इन खुशियों के लिए जो है अपने आप को तैयार करना है गाइस। नेगेटिव एनर्जी में आपको नहीं रहना है, ठीक है, क्योंकि आने वाला वक्त बहुत सारी चीज़ें लेकर आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, समझ गए। तो चलिए अब साईं बाबा की तरफ से देखते हैं। मैं <clears throat> साईं बाबा के मैसेज के बाद मैं नंबर भी निकालूंगी कि कब तक ये इंसान वापस आ सकते हैं। Trust and faith, let your trust and faith be stronger than your fears and upset. डर की भावना से निकलो। साईं बाबा को आपका डर नजर आ रहा है, है ना, कि आप बहुत डरे हुए हो इस रिलेशनशिप को लेकर, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हो, आपको भरोसा ही नहीं हो रहा है, क्योंकि ये होना वाजिब भी है गाइस, है ना, क्योंकि इंतज़ार इतना लंबा हो गया है ना आप में से कई लोगों का कि आप, आप अब भरोसा ही नहीं करते, आप अपने, आपने ना अब उम्मीद ही छोड़ दी है कि अब क्या आएगा ये इंसान, है ना, ये इंसान तो दर्द देकर जा चुका है, अपनी ज़िंदगी में मस्त है, है ना। पर आपको ट्रस्ट रखना है, आपको फेथ रखना है ऊपर वाले पर, आपको भरोसा रखना है गाइस, है ना। अपने डर को हावी मत होने दो, ठीक है। तो साईं बाबा आपसे निडर होने के लिए कह रहे हैं, ठीक है। एक और मैसेज निकालते हैं। सर्विंग द नीडी, तो यहाँ पर आपके लिए जो है एक काम दिया है, काम भेजा है साईं बाबा ने। ये कह रहे हैं कि जिनको आपकी मदद की ज़रूरत है, जिनको आपकी हेल्प की ज़रूरत है, आप जो है उन्हें हेल्प कीजिए, खाना दान कीजिए, पैसे रुपए थोड़े बहुत दान कीजिए, कपड़े वगैरह दान कीजिए। ज़रूरी नहीं कि इंसान को ही करे, आप जानवरों को भी कर सकते हैं, है ना। ऐसे करने से क्या होता है गाइस, आपका कर्मा भी क्लीन होता है। जिस कर्मा को आप भुगत रहे हो ना, तो उसका भी जो है क्लींजिंग होता है अगर आप दूसरों की मदद करते हो, दूसरों की हेल्प करते हो। चलिए आप देखते हैं एंजल की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है।
कम्युनिकेट क्लियरली, तो देखिए इस इंसान के साथ आपको खुलकर बातचीत करनी है। <clears throat> अभी हो सकता है कि टावर के आने के बाद आप दोनों के बीच में बिल्कुल भी बातचीत नहीं हो रही है, है ना। ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा दूर हो गया है, आपको लगता है कि बहुत दूर चला गया है। तो जैसे ही ये इंसान वापस आता है आपको इनके साथ खुलकर बातचीत करनी है, झगड़े वगैरह नहीं करनी है गाइस। बातचीत ही वो मेन हल है आपके रिलेशनशिप का ना, कि बातचीत के ज़रिए आप दोनों के बीच में बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो सकती है, ठीक है। तो आपको इनके साथ कम्युनिकेट करना है, बातचीत करना है। और ये कार्ड एक इशारा ये भी दे रहा है कि आपको कम्युनिकेशन भी मिल रहा है इस इंसान के ज़रिए। और ट्रैवलिंग, अगर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में आप दोनों हो तो ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा पॉसिबल है, ठीक है। बहुत ज़्यादा पॉसिबल है कि ये इंसान, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी नाइट का कार्ड आया है, यहाँ पर भी चैरिट का कार्ड आया है, यहाँ पर भी नाइट का कार्ड आया है, यानी कि तीनों ही कार्ड एक्शन को दिखा रहा है। यहाँ पर भी सन का कार्ड आया है, है ना। तो हो सकता है कि ट्रैवलिंग बहुत जल्दी इस इंसान की होने वाली है आपकी तरफ, ठीक है। मिलने के लिए ये इंसान आ रहे हैं और कम्युनिकेशन भी आपको मिलती हुई नजर आई है। तो चलिए अब निकालते हैं वो एक नंबर, वो डेट जब इस इंसान की वापस आने की उम्मीद हम कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, ये सभी के लिए आ, मैच होगी ये ज़रूरी नहीं है। ये नंबर्स आपको ये ध्यान देना है गाइस कि इन नंबर्स को जो यहाँ पर निकलेंगे ना डेट, इसे आपको या तो दिन में गिनना है या हफ्ते में गिनना है या फिर महीने में गिनना है गाइस, इससे ज़्यादा नहीं गिनना है। क्योंकि महीनों से अगर आप किसी का इंतज़ार करते हो तो मैं ही आपसे कह देती हूँ कि साल साल किसी का इंतज़ार नहीं करना है गाइस, ठीक है। साल सालों में तो गाइस कितनी चीज़ें बदल जाती है, है ना। अपनी ज़िंदगी का साल किसी के लिए बर्बाद नहीं करना है, ज़्यादा से ज़्यादा महीनों तक इंतज़ार करो, उसके बाद अपनी लाइफ में आगे मूव ऑन हो जाओ, मैं यही कहती हूँ। चलिए एक नंबर निकालते हैं यहाँ से। तो जो नंबर यहाँ पर निकल कर आया है वो है number five, number two, number four, number eight, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये वो तारीख हो सकती है जब आपके पर्सन वापस आएंगे आपसे मिलने के लिए या आपके साथ बातचीत करेंगे, ठीक है। ये वो तारीख है, ध्यान से देखिए, नंबर पाँच, नंबर दो, नंबर चार और नंबर आठ, ठीक है। अब इसके पीछे भी कुछ नंबर्स हैं, ये मंथ भी हो सकते हैं, हफ्ते भी हो सकते हैं। यहाँ पर भी सेम, यानी कि फाइव नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है आज की रीडिंग में। यहाँ पर फिर से नंबर फाइव आया है, number five, number ten, number two और नंबर एट, ठीक है। तो ये ही वो दिन होंगे जो आपको तब आपके पर्सन वापस आपकी लाइफ में आएंगे, ठीक है। ये दिन, महीना या फिर हफ्ते हो सकते हैं गाइस, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया है गाइस। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी के पर्सन जल्द से जल्द इन तय वक्त पर ही आ जाए या इससे पहले ही आ जाए, है ना। आप जिनको ये ब्लेसिंग्स मिली हैं उनको इन्हीं तारीख पर मिल जाएगी, इन्हीं डेट्स पर मिल जाएगी, इन्हीं हफ्तों पर मिल जाएगी। और जिनका वक्त नहीं आया है, हो सकता है कि उनको थोड़ा वक्त और भी लग जाए, ठीक है। पर इंतज़ार उतना ही करो <laughs> जितना कमर में दर्द ना हो। मैं कहती रहती हूँ ना कि इतना ही झुको, उतना ही झुको जितना आपके कमर में दर्द ना हो, है ना। हद से ज़्यादा झुकोगे किसी के सामने तो झुकते ही चले जाओगे गाइस, ठीक है। तो अपने सेल्फ स्टीम, अपने सेल्फ रेपुटेशन के बारे में भी आपको ध्यान देना है, सोचना है गाइस। तो गाइस इतना कहते हुए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two two F A F D M V O C L G Q T R और Y, pile number two select किया है। चलिए देखकर बताते हैं कि क्या आपके पर्सन वापस आना चाहते हैं। अगर वापस आना चाहते हैं तो देरी किस वजह से हो रही है, दूसरा टॉपिक ये है। और कितना समय लगेगा, आज डेट भी निकालेंगे गाइस, ठीक है, कितना समय लगेगा इनको वापस आने में। तो तीन चीज़ों को आज की रीडिंग में हम कवर करेंगे, ठीक है। तो आप पॉजिटिव एनर्जी में रहिए। सबसे पहले इंतज़ार करना है या नहीं गाइज, ये आपका खुद का सोलो डिसीजन है, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो आपका रिश्ता कैसा है, आपके पर्सन कैसे है, है ना। मेरे से ज़्यादा आप जानते हो। यहाँ तो अब हज़ारों लाखों लोगों की एनर्जी निकल कर आएगी, सभी की सभी के साथ मैच नहीं होगी गाइज। कुछ कुछ पर्टिकुलर जिनका डिवाइन टाइमिंग आया है वैसे लोगों को ही ये ब्लेसिंग्स मिलती है, सभी को नहीं मिलती, आप जानते हो ना। यूनिवर्स मुझे गाइड कीजिए, क्या पाइल नंबर टू के जो पर्सन है वो वापस आना चाहते हैं? चलिए गाइज यहाँ से निकालेंगे आठ कार्ड्स, ओके, और दूसरे डेक से चार कार्ड्स निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आ गया आपकी energy, nine of pentacles, wow. <laughs> King of wands. हाँ, ये इंसान जो है ना, इन्होंने कुछ चीज़ें तय कर ली है, डिसीजन, डिसीजन मेकिंग फैसला यहाँ पर लिया जा चुका है। ये इंसान मुझे फोकस्ड नज़र आ रहे हैं और किसकी तरफ फोकस्ड है वो भी आप देख लीजिए, आपकी बगल में एनर्जी निकल कर आई है इनकी। <laughs> तो किस चीज़ को लेकर फैसला किया है इन्होंने? जीवन साथी का कार्ड आया है, परफेक्ट जीवन साथी का। आप या तो बहुत ही कैरियर ओरिएंटेड इंसान हो, आपकी बात कर रही हूँ, ठीक है, या तो बहुत ज़्यादा कैरियर में आप अच्छे हो, पैसे रुपये से संपन्न हो, या फिर पैसे रुपये वाली फैमिली से बिलोंग करते हो, या फिर अगर चाहो तो अपने कैरियर को ऊँचे मुकाम पर लेकर जा सकते हो, आप चाहो तो किसी की ज़िंदगी बदल सकते हो, आप बहुत हेल्पफुल भी हो, है ना। बहुत सारी चीज़ें आपके पास होते हुए भी आपको उन चीज़ों पर, उन चीज़ों की ज़्यादा वैल्यू नहीं है, यानी कि पैसे रुपये को आप ज़्यादा वैल्यू नहीं देते हो, ठीक है। आपका ध्यान कहीं और ही लगा हुआ रहता है हमेशा, ऐसा लगता है। तो संपन्न होने के बावजूद भी आपकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी है, ऐसा नज़र आता है नाइन ऑफ पेंटिकल्स को देखकर। मैजिशियन, वाव, <clears throat> थ्री ऑफ वैंड्स, चार कार्ड्स और निकालेंगे गाइस। दो कार्ड साथ में निकल कर आए हैं, जस्टिस निकल कर आ गया और देखिए पास्ट का पोर्शन, ये सिक्स ऑफ कप सोलमेट का कार्ड होता है, साथ में ये पास्ट का कोई इंसान आ रहा है ऑफर्स लेकर, उसका कार्ड होता है। वाव, justice with six of cups, ये हुई ना बात गाइस। यहाँ पर तो जो फैसला है ना गाइस, मुझे लग रहा है ये फैसला आपके पर्सन का नहीं है कि इनको वापस आना है या नहीं आना है। यहाँ पर जो भी फैसला हो रहा है ना, वो फैसला ऊपर वाला ले रहा है, ठीक है। ऊपर वाला ही चाहता है कि यहाँ पर ये फैसला लिया जाए। अब वो फैसला क्या है ये आपको कुछ देर बाद बताऊंगी, जब पूरे के पूरे कार्ड्स निकल कर आ जाएंगे। देख लीजिए, फैसला शायद यही है गाइस। <laughs> ऊपर वाले की मर्जी, ऊपर वाले का फैसला। टेन ऑफ कप्स निकल कर आया है और बिल्कुल मैजिशियन के कार्ड के नीचे और सिक्स ऑफ कप्स के कार्ड के बगल में, ठीक है। एस ऑफ सोर्ड्स, और देख लीजिए बॉटम में भी फिर धमाकेदार कार्ड निकल कर आया है गाइस। देख लीजिए नाइन ऑफ कप्स, क्या खूबसूरत एनर्जी है भाई इस इंसान की। तो पॉजिटिव कार्ड्स देखती हूँ जब, देखिए यहाँ पर नेगेटिविटी कहीं आपको नजर आ रही है कि ऐसे कार्ड्स कम निकलते हैं। आप पता नहीं यहाँ से इस डेक से चार कार्ड्स जो निकलेंगे वो कैसे निकलेंगे, किस अंदाज में निकलने वाले हैं, but let's hope for the best.
पहला कार्ड पेज ऑफ सोर्ड्स का आया, सॉरी पेज ऑफ वैंड्स का आया है निकलकर। किंग ऑफ कप्स, ये तो आपका सोलमेट ही नजर आ रहा है। पाइल नंबर टू आज की रीडिंग सोलमेट वालों के लिए हो रही है। यहाँ पर एक भी कार्ड ऐसा नहीं आया है जो बताता है कि कार, कार्मिक भी होंगे कुछ लोगों के लिए, पर सोलमेट के लिए आ, ये रीडिंग eighty to ninety percent soulmate वालों के लिए ही होने वाली है। अगर आपको लगता है कि आपके पर्सन के साथ आपका सोलमेट का कनेक्शन नहीं है, कार्मिक है, तो जाकर प्लीज़ पाइल नंबर वन की रीडिंग देख लो, क्योंकि आज पाइल नंबर वन की रीडिंग में कार्मिक कनेक्शन की रीडिंग निकल कर आई है, ठीक है, और टू सोलमेट का निकल कर आया है। देखिए ace of cups, cups cups की ही एनर्जी है, चारों तरफ कप्स ही कप्स छाया हुआ है, है ना। और जब कप्स की एनर्जी आती है तो आप जानते हो कप्स यानी कि प्यार की एनर्जी होती है, कप्स यानी ईश्वर का वरदान होता है, कप्स डिवाइन कनेक्शन होता है, है ना। यहाँ पर आ गया टेन ऑफ वैंड्स और बॉटम में फिर से आपकी एनर्जी एम्प्रेस की नजर आई है। मुझे तो लगता है आप बहुत ही संपन्न हो गाइस, आप बहुत ही संपन्न हो, यानी कि खूबसूरत भी हो, पैसे रुपए की भी ज़्यादा कमी नहीं है, बहुत हेल्पफुल नेचर के हो। भले ही आपकी किस्मत तो आपको अच्छी नहीं लगती, पर आप दूसरों के लिए बहुत ही लकी हो, ऐसा लगता है, है ना, कि आप मदद भी लोगों की करते हो तो लोग आपका साथ भले ही ना दे, पर आप उनका साथ देना कभी नहीं छोड़ते। तो इस तरीके की एनर्जी, बरकत वाली एनर्जी, you know, luck वाली एनर्जी निकल कर आई है आपकी। तो चलिए अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आज की रीडिंग में लिब्रा की एनर्जी सबसे स्ट्रांग है गाइस। हो सकता है आप किसी लिब्रा से डील कर रहे हो, आपके पार्टनर लिब्रा है। इसके अलावा फायर साइन नजर आई है, सॉरी इसके अलावा कप्स और फायर साइन बिल्कुल बराबर जैसी ही है। वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। उसके बाद यहाँ पर फायर साइन है लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। कुछ लोगों के लिए एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। तो अर्थ साइन भी थोड़े से लोगों के लिए निकल कर आई है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि। सिर्फ एक कार्ड निकल कर आया है यहाँ पर। तो क्या आपके पर्सन वापस आना चाहते हैं? पहला सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कि अगर वापस आना चाहते हैं तो देरी क्यों हो रही है? और तीसरा सवाल है कि कब तक इनके आने की उम्मीद हम कर सकते हैं, डेट्स हम निकालेंगे। तो मैं आपको बता दूं, बहुत ही प्योर, बहुत ही प्यार वाला कनेक्शन आप दोनों का है गाइस, जिसे मैं कहती हूँ डिवाइन का कनेक्शन, जिसे मैं कहती हूँ मैजिकल कनेक्शन, जिसे मैं कहती हूँ कि ऊपर वाले की मर्जी है आप दोनों का रिश्ता, ऊपर वाले की मर्जी है आप दोनों का प्यार, ठीक है। तो इतना ज़्यादा प्यार जब नज़र आ रहा है रीडिंग में कि ये इंसान आज भी आपको भूल नहीं पा रहे हैं, इस इंसान के मन में जो चाहत मुझे नज़र आ रही है ना, वो सिर्फ एक चाहत है कि काश ये इंसान मेरा हो जाए, काश ये इंसान मेरी ज़िंदगी में आ जाए, काश इस इंसान के साथ मेरा घर बस जाए, काश इस इंसान के साथ मेरी शादी हो जाए, काश इनके साथ मेरे बच्चे हो जाए, काश इनके साथ मुझे एक खुशहाल फैमिली मिल जाए। आपके पर्सन के मन में सिर्फ और सिर्फ आपको लेकर ही सारी की सारी भावनाएं मुझे नजर आती है कि आपके साथ ये अपनी तमाम जिंदगी बिताना चाहते हैं, आपके साथ ये अपनी पूरी you know आप बुढ़ापे तक ही आपका साथ चाहते हैं। आपको इतना परफेक्शन से आपके पर्सन देखते हैं, यानी कि आप में इनको कोई कमी नज़र नहीं आती है गाइस, ठीक है। तो फिर भी इतना प्यार होते हुए भी आप दोनों के बीच में आखिर क्यों आ गई दूरी? सवाल तो ये भी है, है ना, कि अगर ईश्वर भी चाहते हैं <clears throat> कि आप दोनों का घर बसे, अगर ईश्वर चाहते हैं कि आप दोनों एक दूसरे को कभी भूल ना पाओ, आप दूस-, एक दूसरे से दूर ना हो जाओ, तो इतना प्यार होते हुए भी आप दोनों के बीच में क्यों ये जस्टिस का कार्ड आ गया? यानी कि क्यों आपके और इनके रिलेशनशिप में अन्याय हो गया? क्यों आप दोनों का बि-, जो है आप दोनों सेपरेशन में चले गए? क्यों आपको लगता है कि आपके पर्सन ने आपके साथ न्याय नहीं किया है, है ना? तो प्यार बहुत होने के बावजूद भी गाइज एक जो यहाँ पर रीज़न नज़र आई है ना, देरी की रीज़न, वो रीज़न मैं आपको बता दूं। यहाँ पर आया है टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड, यानी कि ये इंसान या तो रिलेशनशिप से बहुत ज़्यादा घबरा गया या फिर ये इंसान किसी, अ, बोझ के तले बहुत ज़्यादा दब गया, ठीक है। मुझे जहाँ तक नज़र आता है फैमिली ने, परिवार ने, कास्ट ने, या फिर बहुत ज़्यादा ओवरलोड किसी प्रेशर का हो जाना, इन सारी चीज़ों की वजह से ही आप दोनों प्यार के बंधन में बंद कर भी एक दूसरे से जुदा हो गए। यानी कि टेन ऑफ वैंड्स इस इंसान के बोझ को दिखा रहा है। बोझ किसी भी प्रकार की हो सकती है। हो सकता है कि आप दोनों का ये प्योर लव जो है ना लोगों से बर्दाश्त नहीं हुआ, परिवार से बर्दाश्त नहीं हुआ, आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस आ गए ऐसा लगता है। और फाइनली जो है आपके पर्सन ने आपसे दूर होने का फैसला लिया, जो यहाँ पर नजर आता है थ्री ऑफ वैंड्स। देखिए इस इंसान के मन में ना गाइस, अभी आप दोनों के बीच में भले ही सेपरेशन चल रहा है, फिर भी इस इंसान के सारे के सारे सपने आपसे ही जुड़े हुए हैं गाइस। ये इंसान उन सपनों को नहीं भूला है, ये इंसान उन वादों को भी नहीं भूला है जो इन्होंने आपके साथ कभी किया था कि आपको अपना जीवन साथी बनाएंगे, आपको एक अच्छा रिलेशनशिप देंगे, आपका साथ जिंदगी भर निभाएंगे। ये इस इंसान ने डेफिनेटली आपके साथ ये वादे किए थे पाइल नंबर टू, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ। पर जब ये वादा पूरा करने का वक्त आ गया, इस इंसान ने अपना ध्यान कहीं और लगा दिया, कहीं और ये इंसान फोकस्ड हो गए, किसी और की बातों में ये इंसान आ गए, किसी और जिम्मेवारी को निपटाने में ये इंसान इतना ज़्यादा बिजी हो गया ना कि इस इंसान को लगा कि अभी जो है शायद सही वक्त नहीं है कि मैं अपने प्यार को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकूं। तो कुछ ना कुछ चीज़ें, कुछ ना कुछ बोझ, कुछ ना कुछ बर्डन मुझे इस इंसान की ज़िंदगी में नज़र आ रहा है, ठीक है। तो गाइस देखिए, प्यार ही प्यार चारों तरफ छाया हुआ है, है ना। ये इंसान आपको दिल से प्यार करता है, मैं दावे के साथ कह दूं। आप कितनों को करता है ये मैं नहीं बता सकती गाइस, पर जब निकल कर आए हैं कार्ड्स इतने सारे प्यार वाले, तो कुछ बंदे या बंदियां तो यहाँ पर है जो आपसे बहुत ज़्यादा दिलो जान से प्यार करते हैं गाइस, आज भी आपको भूल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इनकी भावनाएं बताना आपके लिए ज़रूरी था, है ना, ताकि आपको एहसास हो कि ये इंसान आज भी आपसे प्यार करता है या नहीं। और जब प्यार दिल में होता है ना गाइज, ऐसे इंसान की ही मदद ऊपर वाला भी करता है। आप दोनों का तो ना गाइज, आप दोनों एक दूसरे को बोलो भी ना ना कि आपको अगर आपके पर्सन की तरफ से इजहार भी ये इंसान ना करे, आप भी इनको इजहार ना करो, तो भी आप दोनों का प्यार आप दोनों को एक दूसरे को पता चल जाएगा। इस तरीके का मैजिकल कनेक्शन आप दोनों का मैग्नेटिक कनेक्शन है गाइस, समझ गए। बहुत ही स्मार्ट है ये इंसान, बहुत ही गुड लुकिंग है ये इंसान, बातों में तो इस इंसान के जैसे जादू है, है ना। ये इंसान हर पल आपके ख्यालों में है और आप भी हर पल इनके ख्यालों में हैं। भले ही आप दोनों के बीच में बातचीत ना हो रही है, कम्युनिकेशन नहीं है, दूरी है, है ना, डिस्टेंस है, फिर भी ये इंसान गाइज आपको दिलो जान से चाहते हैं और आपको याद कर रहे हैं। ये तो आपको मैनिफेस्ट तक कर रहे हैं गाइज। ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है इनकी जिंदगी से ये जो बोझ चल रहा है ना, ये बर्डन लेकर जो ये ढोकर चल रहे हैं ना, ये बर्डन जल्द से जल्द खत्म हो जाए और ये जो है अपने प्यार के पास वापस आ जाए गाइज। मैं बता दूं आपको कि इस इंसान ने ना आपको चाहत से आपको अलग नहीं किया है गाइज, इनकी मर्जी के खिलाफ हुआ है यहाँ पर जो भी हुआ है गाइज। अब आप भले भली भांति आप जानते हो कि किस वजह से इस इंसान ने आपसे दूरी बनाई है, है ना। मुझे तो सिर्फ यहाँ पर कुछ चीज़ों को लेकर बोझ नजर आया है और फैमिली प्रेशर ही मुझे ज़्यादा यहाँ पर नजर आ रहा है, समझ गए। तो गाइज सुनिए कि क्या ये इंसान वापस आना चाहते हैं, क्या क्या अब भी आपको इस सवाल का जवाब चाहिए, जबकि मैंने आपको टोटली पूरी तरीके से बता दिया है कि ये इंसान आपको भूल नहीं पा रहे हैं। इस इंसान को अगर जीवन साथी के रूप में अगर कोई चाहिए ना, तो वो सिर्फ और सिर्फ आप है। आपसे ही इनकी दुनिया है, आप पर ही इनकी दुनिया खत्म हो रही है, ऐसा नजर आता है। तो देखिए गाइस, आज के रीडिंग में जो भी होना है ना, जो भी होना है ये ईश्वर की तरफ से होना है, ठीक है। यानी कि आपके पर्सन भले ही एक्शन लेने की कोशिश ना करे, भले ही ये बोझ महसूस करे, भले ही इनको लगे कि अभी शायद वक्त नहीं आया है, पर जो भी होना है मिराकुलस वे में होना है, यानी कि बहुत ही चमत्कारिक रूप से आप दोनों का रियूनियन होने वाला है, समझ गए। जहां पर ईश्वर आपकी हेल्प करेगी, जहां पर ऊपर वाला जो है आपके और इनके विश को फुलफिल करेगा, क्योंकि यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक में नाइन ऑफ कप्स का कार्ड हमें मिल चुका है, जो बताता है कि इस इंसान की इच्छा है आपके साथ रहना, इस इंसान को चाहिए आपके साथ रिलेशनशिप, इस इंसान को चाहिए आपके साथ रियूनियन, क्योंकि ये इंसान आपको परफेक्ट मानते हैं, आपको अपना कर्मा मानते हैं, आपको अपना भाग्य मानते हैं, आपको अपनी डेस्टिनी भी मानते हैं, ठीक है। इतना प्यार करता है ये इंसान आपसे। तो जो भी यहाँ पर ब्लेसिंग्स, क्योंकि दो प्यार करने वालों को ना गाइज ऊपर वाला इस इतनी आसानी से अलग नहीं करेगा, ठीक है। ये जी तोड़ कोशिश करेंगे ऊपर वाले भी आप दोनों को एक करे, आप दोनों के बीच में मिलन हो, ठीक है। तो ऊपर वाले की कोशिश मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। आप दोनों के बीच की जो ये थ्री ऑफ वैंड्स की जो दूरी है, जो सपने आप दोनों के यहाँ पर अधूरे रह गए हैं ना, उन सपनों को मैजिकल ढंग से, यानी कि अनएक्सपेक्टेड वे में जब आप लोग सोचना छोड़ दोगे, है ना, आप सोचते सोचते थक गए हो, जब आप सोचना छोड़ दोगे अचानक से ये इंसान आपकी लाइफ में दखल देगा, अचानक से ये इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाएगा, बहुत सारा ढेर सारा प्यार लेकर आएगा। और ये होगा आपका वही पास्ट का इंसान जो आपको अभी भी भूल नहीं पा रहा है, यानी कि आपका ही ये इंसान देखिए लव ऑफर लेकर आ रहा है, है ना, आपको रिलेशनशिप का ऑफर दे रहा है। इतना मतलब दो लोग यहाँ पर है, देखिए एक देने के लिए तैयार है, दूसरा लेने के लिए तैयार है, अगर आप देखोगे, है ना। तो इस तरीके का म्यूचुअल लव रिलेशनशिप आपका होने वाला है, जहां पर आप दोनों ही खुश हो जाओगे एक दूसरे के सामने, एक दूसरे को देखकर, ठीक है। तो ऑफर्स के लिए आपको रेडी होना है। आपका सोलमेट आपको मिल रहा है, ये इंसान तो आपको आपके पास वापस आना नहीं चाहता गाइस, ये इंसान तो आपको पाना चाहता है। आपको इस बात को ध्यान देना है, इन, इन दोनों बातों में बहुत डिफरेंस है। वापस आना और आपको पाना, इनमें ना फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है। ये इंसान सिर्फ वापस आकर इनकी ख्वाहिशें पूरी नहीं होगी। ये इंसान जब तक आपको अपना नहीं बनाएगा तब तक इस इंसान की इच्छाएं अधूरी रहेगी गाइज। ये एक बोझ सा महसूस करेगा, है ना, कि मुझे वो इंसान नहीं मिला जिसे मैंने चाहा है, ठीक है। तो देखिए इस दूरी को खत्म होना ही होगा। जस्टिस आपको मिल रही है, आपके पोर्शन डेफिनेटली आपके ही फेवर में जो है फैसला लेंगे, ठीक है, न्याय आपको मिलेगा। यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स आया है, यानी कि हो सकता है कि किसी के कहने पर या फिर किसी मजबूरी में आकर इस इंसान ने जो है अपना ध्यान कहीं और जो है घुमा दिया है ना, आपकी तरफ से फोकस हटा दिया, पर ऐसा नहीं होने वाला है गाइस। जस्टिस तो आपको ही मिलेगी। जस्टिस का कार्ड क्या होता है? रीयूनियन का कार्ड होता है, मिलने का कार्ड होता है, रिकॉन्सिलेशन का कार्ड होता है, है ना, आपको ही इंसाफ देने का कार्ड होता है। तो इंसाफ आपको मिलेगा और ये इंसाफ आपके पोर्शन नहीं गाइस, ऊपर वाला ही यहाँ पर देने वाला है। अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स, यानी कि कल्पना से परे इस तरीके की ब्लेसिंग्स पाइल नंबर टू आपको मिलने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि कोई you know यहाँ पर जो कार्ड्स निकले हैं इसे देखकर मैं ये तो कह सकती हूँ कि कोई भी कोई भी टाइम यहाँ पर ना कैलकुलेट करके बताना मुश्किल है। एनी टाइम ये हो सकता है, अभी भी हो सकता है जब आप रीडिंग देख रहे हो ये इंसान आपके पास आ जाए, है ना, थोड़ी देर बाद आ जाए, एक दो दिन के अंदर में आ जाए, यानी कि किसी भी वक्त इस इंसान का जो है आगमन हो सकता है आपकी लाइफ में, ठीक है, और आपको आपका सोलमेट मिलेगा। तो यहाँ पर आने की आपको <laughs> you know आपसे मिलने की चीज़ें नहीं, आपको पाने की चीज़ें, आपको पाने की ख्वाहिश से ये इंसान कर रहा है और ये इंसान मैनिफेस्ट भी कर रहा है। इन्होंने ना आपको एक गिफ्ट की तरह मांगा है गाइस। देखिए नाइन ऑफ कप्स हमेशा विश फुलफिलमेंट का कार्ड होता है, यहाँ पर भी कप्स का कार्ड है, यानी कि जब तक इस इंसान को वो प्यार नहीं मिल जाता ना जिसे इन्होंने अभी दूर कर दिया है, तब तक इस इंसान की इच्छाएं अधूरी रह जाएंगी, तब तक ये इंसान अपने आप को अधूरा महसूस करेगा। और जब इनके लाइफ में इनका ये सोलमेट पार्टनर मिलेगा, वापस आएगा ना, तब जाकर इनको लगेगा कि मेरी सारी इच्छाएं पूरी हो गई, अब मैं खुश हो सकता हूँ, अब मुझ में, मेरे में कोई बोझ नहीं है। बहुत प्यार करते हैं ये आपसे पाइल नंबर टू। देखिए अभी भी यहाँ पर देखिए अगर किंग ऑफ कप्स को देखेगा ना, ये एक ऐसे ऐसे समझदार इंसान का कार्ड होता है ना कि जिनके मन में बहुत प्यार होता है, है ना, जिनके मन में आपके लिए रिस्पेक्ट होती है, पर यहाँ पर कहीं ना कहीं ये इंसान इतना ज़्यादा अपने आप को मजबूर महसूस करता है ना कि ये आपको अपना प्यार भी नहीं बता रहा, एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो आपको समझना चाहिए गाइज कि ये इंसान ऐसा क्यों कर रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स आपके रिलेशनशिप में डेफिनेटली है। किंग ऑफ वैंड्स को देखकर मैं बता सकती हूँ कि फैसला, मैंने शुरुआत में ही कहा था कि इस इंसान का सिर्फ एक फैसला है और वो है आपको पाना, आपके, आपको न्याय देना, आपकी ज़िंदगी में वापस आना, है ना। तो फैसला ये इंसान ले चुका है, पर फिर यहाँ पर बात वही है कि ये इंसान एक्शन नहीं ले रहा, ये इंसान खड़ा नहीं हो रहा, ये इंसान आपको बता नहीं रहा। तो जो भी होना है आज की रीडिंग में यहाँ पर मैजिशियन जो है हमारे यूनिवर्स वही करने वाले हैं। डिवाइन टाइमिंग पर ही आपके और इनके रिलेशनशिप में एक टर्नओवर आएगा, एक ऐसा बदलाव आएगा ना जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। तो उस ब्लेसिंग के लिए आपको तैयार होना है पाइल नंबर टू, ठीक है। और ब्लेसिंग क्या होगी? ब्लेसिंग होगी आपके, आपके पार्टनर के साथ टेन ऑफ कप्स, यानी कि आपको वो सारा प्यार, सम्मान, घर, परिवार, कमिटमेंट, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप, सारी की सारी चीज़ें यही इंसान आकर आपको देगा। इनको आपके लिए बनाया गया है। नई शुरुआत होगी। देखिए एस ऑफ सोर्ड्स भी आ गया, एस ऑफ कप्स भी आ गया, दोनों ही दिखा रहा है कि बहुत जल्दी, है ना, बहुत जल्दी ये प्रोसेस होने वाला है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। एस ऑफ सोर्ड्स स्पीड को दिखाता है, एस ऑफ कप्स प्यार को दिखाता है ना, यानी कि बहुत रफ्तार से प्यार आपकी तरफ आ रहा है, बहुत रफ्तार से प्यार यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है, न्यू बिगनिंग आप दोनों के बीच में हो रही है, ठीक है। तो एक इंसान है गाइस जो अभी आपको छुप छुप कर देख रहा है, है ना, क्योंकि वो आपको भूल नहीं पा रहा। हो सकता है कि आप में से कई लोगों की मुलाकात सोशल साइट्स के जरिए हुई है, हो सकता है कि आप में से कई लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो, हो सकता है कि आप लोग दोस्त रहे हो, पहले जाने पहचाने थे, पहले फ्रेंडशिप हुई है, फिर रिश्ता आगे बढ़ा है, है ना। तो बहुत ही ज़्यादा प्योर कनेक्शन मुझे नज़र आता है, जहाँ पर नफरत नहीं है, प्यार है। जुदाई के बाद भी, है ना, आपके लिए प्यार को महसूस करना, प्यार को ही फील करना, तो ऐसे ऐसे लोग बहुत कम गिने चुने होते हैं गाइस। अब पता नहीं कि कितनों का कनेक्शन ऐसा है आज की रीडिंग में, है ना, क्योंकि प्यार ही प्यार मुझे नज़र आया है गाइस इस इंसान के एनर्जीज में। तो ऐसे लोग तो <laughs> कम ही होते हैं आज के जनरेशन में, है ना। तो चलिए गाइस, ये तो रही उनकी भावनाएं। आ, क्या वो वापस आना चाहते हैं?
जी नहीं, वो वापस आना नहीं चाहते, वो तो आपको पाना चाहते हैं। ये है पहले सवाल का जवाब। देरी क्यों हो रही है इनके वापस आने में? तो मैंने कहा, कह दिया आप दोनों का डिवाइन कनेक्शन है, है ना। जब आपका सही वक्त आएगा तभी जो है ये, ये मैजिक, ये चमत्कार होने वाला है, ठीक है। सही वक्त पर ही ये सारी ब्लेसिंग्स आपको मिलेगी। और ब्लेसिंग्स क्या है? ब्लेसिंग्स है टेन ऑफ कप्स, ठीक है। और कितना वक्त लगेगा ये मैं अभी बाद में आपको बताऊंगी। सबसे पहले साईं बाबा की तरफ से दो मैसेज निकालेंगे, गाइडेंस आपके लिए निकालेंगे, ठीक है। Soul group, if a person from your soul group is trying to help you, take it, ठीक है। तो <clears throat> हो सकता है कि कोई है आपके आसपास ना जिनके साथ आपका सोल टू सोल कनेक्शन है, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के साथ ही आपका सोलमेट का कनेक्शन हो। आपके दोस्त भी कुछ ऐसे हो सकते हैं जिन्हें आप ना दिल से चाहते हो, जो आपके बारे में दिल से अच्छा सोचते हैं। अगर आपके आसपास भी ऐसा कोई इंसान है जिसे लगता है कि हाँ इसकी बातें तो बिल्कुल मेरी जैसी है, ये इंसान तो बिल्कुल मेरे जैसा है, ये इंसान तो बिल्कुल मेरे, मेरे बारे में सोचता है, है ना, तो ऐसे इंसान से हेल्प अगर आपको मिल रही है तो आपको हेल्प लेना चाहिए, ठीक है। आपको इग्नोर नहीं करना है। अ, ऐसे लोगों को अपने आसपास रखिए, अगर ऐसे इंसान आपके पास है तो ये आपकी मदद कर सकते हैं, ठीक है। तो if a person from your soul group is trying to help you, take it. मदद लेने के लिए कह रहे हैं, मदद से इनकार मत कीजिए अगर कोई आपको मदद देने की कोशिश कर रहा है किसी भी चीज़ में, ठीक है, क्योंकि वो आपका अच्छा ही चाहता है। Attachment, in being over attached to your world worldly roles, do not neglect your soul purpose. तो यहाँ पर ये गाइडेंस है जो बहुत खूबसूरत है, अ, इसे अप्लाई करना ज़रूरी है गाइस, है ना। अगर हम किसी, किसी भी इंसान के साथ या किसी भी परिस्थिति के साथ हद से ज़्यादा जुड़ जाते हैं ना गाइस, यानी कि हद से ज़्यादा जुड़ाव किसी चीज़ के लिए भी अच्छा नहीं होता है। तो अपने आप को उतना ही जुड़, जुड़, अ, मतलब उतना ही अटैच करो किसी के साथ ना, ताकि आपको बाद में तकलीफ ना हो उस इंसान से दूर होने में, या फिर you know आपको ज़्यादा, ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो थोड़ा लिमिटेड वे में ही आपको जुड़ना है किसी भी चीज़ से गाइस, ठीक है, किसी भी चीज़ से। तो अटैचमेंट को थोड़ा दूर रखिए और अपनी ज़िंदगी के उद्देश्य को पूरा कीजिए। मुझे लगता है कि आप बहुत ही, अ, आपके लाइफ में बहुत पर्पोज है, आप बहुत सारी चीज़ें करना चाहते हो। जिस तरीके से आपका कार्ड निकल कर आया है ना, नाइन ऑफ पेंटिकल्स और एम्प्रेस का कार्ड, यानी कि आप बहुत अगर कोशिश करोगे तो आप बहुत ऊंचे मुकाम पर आप पहुंच सकते हो गाइज। आप में इतनी, इतनी एबिलिटी है, इतना टैलेंट आप में भरा हुआ है, तो अपने कुछ सोल पर्पोज को भी आपको ध्यान देना है गाइज। जुड़ाव से अपने आप को थोड़ा सा दूर रखना है, ठीक है। तो ये रहे साईं बाबा की तरफ से संदेश। आप <clears throat> एंजल की तरफ से देखते हैं एक मैसेज क्या निकल कर आता है।
बहुत ही माइंड ब्लोइंग रीडिंग थी पाइल नंबर टू। आज बहुत दिल खुश हो गया इस रीडिंग को देखकर। मैं तो चाहती हूँ कि सभी के पर्सन ऐसे ही हो, लॉयल हो, ईमानदार हो, दूर रहकर भी है ना आपको चाहे, आपको प्यार करे, पर सभी के ऐसे होते नहीं ना गाइज, तकलीफ यही है। कम्युनिकेट क्लियरली, तो देखिए कम्युनिकेशन आपको मिल रही है और जब ये इंसान वापस आपकी लाइफ में आपको पाने के लिए आना चाहेगा ना, तब आपको इनके साथ खुलकर बातें करनी है। आ, सबसे पहले ये जो बोझ इनके ज़िंदगी में जो है ना गाइस, इस बोझ को आपको हल्का करना है। आपको इनसे सवाल करने हैं कि आखिर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्या है, आपने मुझसे जो दूरी बनाई है है ना, उसके पीछे की वजह क्या है, क्या चीज़ें आपको रोक रही है। तो आपको इनके साथ खुलकर बात करनी है, बजाय इसके कि आप इनसे लड़ो, झगड़े झगड़े करो कि क्यों आपने ऐसा मेरे साथ किया है, है ना। तो ऐसे ऐसे सवाल नहीं करने हैं, है ना। इनकी प्रॉब्लम्स को लेकर ही आपको इनके साथ बातचीत करनी है और खुलकर बातचीत करनी है गाइस, ठीक है। एक्सप्रेस करना है, खुद का प्यार भी एक्सप्रेस करना है, खुद की प्रॉब्लम्स भी एक्सप्रेस करनी है, इनकी प्रॉब्लम्स भी आपको सुननी है। तो चलिए अब देते हैं आपको वो नंबर। हालांकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये नंबर्स पाइल नंबर टू के लिए ये नंबर सिर्फ एक नंबर ही है, क्योंकि मुझे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जो होना है यहाँ पर चमत्कारिक ढंग से होगा, अनएक्सपेक्टेड वे में होगा, जिसकी आपको भनक भी नहीं लगेगी, जिसकी आपको खबर भी नहीं लगेगी, है ना। ऐसे होने वाला है इस इंसान के साथ आपका रीयूनियन। तो ये नंबर्स महज जो है एक आपकी क्लैरिटी के लिए मैं दे रही हूँ ये नंबर्स गाइस। चलिए एक एक नंबर मुझे चाहिए यहाँ से। आपको ध्यान देना है कि इन नंबर्स को आपको, इन जो डेट्स को आपको ना या तो डेट में लेना है या फिर हफ्ते में लेना है, वीक्स में लेना है या फिर मंथ्स में लेना है। साल का इंतज़ार नहीं करना है गाइस, समझ गए। मैं कभी किसी को ये सजेस्ट नहीं करती कि आप सालों तक किसी का इंतज़ार करो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा कुछ महीने, उसके बाद अपने बारे में सोचना है। जिसे आना होगा वो आ जाएगा, जिसे नहीं आना होगा तो कोई और आ जाएगा गाइस, है कि नहीं। ज़िंदगी को ना इस इस अंदाज से जीना है कि तुम नहीं तो कोई और सही। <laughs> समझ गए। एटलीस्ट हम कोशिश कर सकते हैं, किसी और को चांस दे सकते हैं गाइस, ठीक है। पर सालों सालों किसी का इंतजार करना ये बेवकूफ़ी होती है। चलिए एक नंबर मैंने निकाला है। नंबर फोर इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर टू इंपॉर्टेंट है आपके लिए, थ्री इंपॉर्टेंट है और नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइज। इन नंबर्स को ध्यान में ध्यान से देखिए, ये आने वाले वक्त का डेट हो सकता है, दिन हो सकता है, हफ्ते हो सकते हैं या फिर महीने हो सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अब पीछे हम देख लेते हैं, यहाँ पर फिर से नंबर फोर रिपीट हुआ है और नंबर एट भी रिपीट हुआ है, ठीक है। तो नंबर फोर, नंबर एट, नंबर सिक्सटीन और नंबर सिक्स भी इंपॉर्टेंट आपके लिए नजर आ रहा है, ठीक है गाइस। तो इन्हें आपको थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। हो सकता है कि इन्हीं डेट्स पर ये मिराकल हो जाए, ये इंसान आपको पाने के लिए वापस आ जाए, है ना, जस्टिस लेकर आए, क्योंकि ये आपसे बहुत करते हैं प्यार गाइस, बहुत ही ज़्यादा करते हैं प्यार, समझ गए ना। इस इंसान के प्यार की कोई लिमिट मुझे नज़र नहीं आ रही। अगर आपको लगता है कि आपका ये, ये सिचुएशन आपसे मैच नहीं हो रहा, ये इस इंसान ने आपको कभी इतना प्यार किया ही नहीं है, अगर आपको ऐसा लगता है ना, तो जाकर प्लीज़ पाइल नंबर वन की रीडिंग आप देख सकते हो, अगर सिचुएशन रेजोनेट होती है तो, ठीक है। तो गाइस इतना कहते हुए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।